फोटो खिंचवाना किसे पसंद नहीं होता। चाहे डीएसएलआर हो या मोबाइल कैमरा, हम फोटो लेने से कभी नहीं हिचकिचाते। विश्व फोटो दिवस की उत्पत्ति डागुएरियोटाइप के आविष्कार से हुई है, जो अठारह में फ्रांसीसी लुई डागुएरे और जोसेफ नाइसफो नीप्स द्वारा विकसित एक फोटोग्राफिक प्रक्रिया है। 19 अगस्त अठारह को पहली फ्रांसीसी सरकार ने इस दिन को विश्व फोटोग्राफी दिवस घोषित किया था। तब से 19 अगस्त को विश्व फोटोग्राफी दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। आइए जानें फोटोग्राफी से जुड़े कुछ अनजाने तथ्य। फोटोग्राफी शब्द ग्रीक शब्द से आया है, जिसका अर्थ है drawing with light. Joseph Nicephore Niepce को फोटोग्राफी का जनक कहा जाता है। दुनिया में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली फोटोग्राफी विंडोज एक्सपी में इस्तेमाल किया जाने वाला डिफ़ॉल्ट वॉलपेपर है, जिसका नाम ब्लिस है। इसे उन्नीस सौ छियानवे में चार्ल्स ओरा द्वारा उठाया गया था। दुनिया की सबसे पुरानी तस्वीर जो अभी भी जीवित है, उसे ज्यूसेप नीप्स ने अपनी खिड़की से लिया था। इस छवि को व्यू फ्रॉम द विंडो नाम दिया गया था। तस्वीर में दिख रहा व्यक्ति फोटो खींचवाने वाला दुनिया का पहला व्यक्ति है, लेकिन मजे की बात यह है कि फोटो खींचने वाले को पता भी नहीं था कि उसकी फोटो खींची जा रही है और फोटोग्राफर को भी नहीं पता था कि 1828 लुई डागुएरे ने पहली तस्वीर ली जिसने एक इंसान को कैप्चर कर लिया। उनका इरादा पेरिस के बुलेवार्ड do temple की तस्वीर लेने का था। उसकी तस्वीर में दिख रहा शख्स गली में खड़ा था, अपने जूते पॉलिश करवा रहा था। चूँकि एक्सपोजर सात मिनट तक चला, इसलिए वह आदमी भी कैप्चर कर लिया गया। मेगापिक्सेल शब्द केवल 35 वर्ष पुराना है। यह शब्द पहले इस्तेमाल नहीं किया गया था। पुरानी तस्वीर में लोगों को कभी मुस्कुराते हुए नहीं देखा जा सकता था, क्योंकि पुराने दिनों के बड़े कैमरों में उन्नत तकनीक नहीं होती थी और तस्वीर लेने में कुछ घंटे लगते थे। किसी में इतना धैर्य नहीं है कि कुछ घंटे खड़े रहकर चेहरे पर मुस्कान के साथ तस्वीरें खींच सकें। फोटोशॉप आज सबसे व्यापक रूप से उपयोग किए जाने वाले फोटो एडिटिंग सॉफ्टवेयर में से एक है और पहली बार 9 फरवरी 1990 को जारी किया गया था। सेल्फी सबसे पहले रॉबर्ट कॉर्नेलियस ने उन्नीस सौ उनतालीस में ली थी, हालाँकि सेल्फी वर्ड 2002 तक सभी के लिए अज्ञात थी। विकिपीडिया के अनुसार फोटोग्राफी की 80 कैटेगरी और 10 सब कैटेगरी है। पहला फोटोग्राफी पेपर बिटुमेन से बना था। इस बिटुमेन का उपयोग सड़क बनाने के लिए किया जाता है। कैमरे पर नेगेटिव फिल्म की खोज पहली बार अठारह सौ उनतालीस में विलियम हेनरी फॉक्स टॉलबट द्वारा की गई थी, जिसके लिए उन्हें रमफोर्ड मेडल से सम्मानित किया गया था। इसे सिल्वर आयोडाइड गैलिक एसिड और सिल्वर नाइट्रेट के संयोजन से बनाया गया था। आपको जानकर हैरानी होगी कि नेगेटिव से ब्लैक एंड व्हाइट छवियों को निकालने के लिए कॉफी, विटामिन सी और वॉशिंग सोडा का इस्तेमाल किया जाता है।
अतीत में चित्र लेने के लिए एल्यूमीनियम को पोटेशियम क्लोराइड के साथ मिला के फ्लैश किया जाता था। यदि यह मिश्रण सही अनुपात में नहीं होता तो अक्सर विस्फोट हो जाते। दुनिया की पहली प्रक्षेपित छवि कैमरा ऑब्स्क्यूरा द्वारा दिखाई गई थी। इनवर्स रिफ्लेक्शन ऑफ़ लाइट की विधि का उपयोग करते हुए, एक अंधेरे बॉक्स के अंदर एक बहुत छोटे छेद के माध्यम से बाहरी दृश्य दिखाया जाता है। यही कारण है कि ऑब्स्क्यूरा कैमरे का इमेज उल्टा दिखते हैं। दुनिया का पहला फोटो बूथ 1925 में न्यूयॉर्क में बनाया गया था। पहली कलर्ड फोटो 1861 में ली गई थी। थॉमस वाल्टर ने लाल, हरे और ब्लू तीन अलग अलग फिल्टर पर फोटो खींचकर एक फोटो सेंसिटिव प्लेट पर प्रोजेक्टेड पेश किया। 1975 स्टीवन सैसन ने दुनिया का पहला digital कैमरे का आविष्कार किया, जिसका वजन 3.6 किलोग्राम था, जो आज के डीएसएलआर कैमरे से लगभग चार गुना है और इसमें 0.01 एमपी स्लॉट थे। पहला जापानी कैमरा 1935 में बनाया गया था। दिलचस्प बात यह है कि इसकी बॉडी कैनन ने बनाई थी और इसके लेंस को निकॉन ने बनाया था। एक सर्वेक्षण से पता चला है कि 1800 में पूरी दुनिया उतनी तस्वीरें नहीं ले सकती थी, जितनी हम आज हर दो मिनट में ले सकते हैं। एक बार फिर सुनकर आप हैरान रह जाएँगे, आज फेसबुक पर हर दिन 300 मिलियन से अधिक तस्वीरें अपलोड की जाती हैं और औसतन पचानवे मिलियन तस्वीरें इंस्टाग्राम पर अपलोड की जाती हैं। फोटो लेने के लिए apollo 11 मिशन में 12 हैसलब्लेड कैमरों को ले जाया गया। ये कैमरे कोडैक कंपनी द्वारा बनाए गए हैं और ये अभी भी चाँद पर हैं। एक शोध के अनुसार फोटो में किसी व्यक्ति का बायां चेहरा दाएँ तरफ के चेहरे से ज्यादा खूबसूरत दिखता है। 1800 के दशक में सबसे लोकप्रिय फोटोग्राफी विषय डेड बॉडी फोटोग्राफी था। बिल्ली की फोटोग्राफी कौन पसंद नहीं करता, लेकिन ट्रेंड आधुनिक नहीं है। ट्रेंड की शुरुआत 1870 में हुई थी जब हैरी पॉइंटर ने अपनी बिल्लियों की तस्वीरें लेना शुरू किया था। 1930 के दशक का लाइका ओ सीरीज कैमरा अभी भी दुनिया का सबसे महँगा कैमरा है। इसका मूल्य 2.8 मिलियन डॉलर्स है। पहला कंज्यूमर digital camera एप्पल द्वारा उन्नीस सौ चौरानवे में जारी किया गया था और इसका नाम एप्पल क्विकटच था। इसे कोडैक द्वारा डिजाइन किया गया था। टेलीग्राफ के एक लेख के अनुसार 75% ब्रिटेनवासी एफबी पर नशे में देखे जाते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा कैमरा कलेक्शन किसी और देश में नहीं बल्कि हमारे देश में उपलब्ध है। मुंबई के फोटो जर्नलिस्ट दिलेश प्रकाश के पास कुल 4425 एंटीक कैमरे हैं। प्रत्येक ब्रांड अपने प्रोडक्ट के लिए एक सुसंगत नाम तय करता है। उदाहरण के लिए कैनन का मतलब नियम या प्रिंसिपल है। इलफोर्ड के अपने जन्मस्थान के नाम पर रखा गया। और ओलंपस का अर्थ ग्रीक देवताओं का घर है, लेकिन कोडैक एक ऐसा ब्रांड है जिसका कोई वास्तविक अर्थ नहीं है। ग्रुप फोटो हमें सामान्य तस्वीरों की तुलना में अधिक आकर्षक बनाती है। कोडैक कंपनी 2012 में बैंकरप्ट हो गई। कोडैक का फिल्म निर्माण व्यवसाय 2013 में बिक गया, लेकिन वे धीरे धीरे काबू में आ गए।
अब वे प्रिंटर व्यवसाय पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं। कोटक कंपनी के मालिक जॉर्ज ईस्टमैन फोर्टिन ने मार्च 1932 में खुद को गोली मारकर आत्महत्या कर ली थी। उन्होंने अपनी मृत्यु के समय एक नोट लिखा था, To my friends, my work is done, why wait. Robert Capa एक हंगेरियन फोटोग्राफर थे, जिन्होंने दुनिया भर में कुल पाँच युद्धों की तस्वीरें खींची थीं। दुख की बात है कि 1950 के पहले इंडोचीन युद्ध में एक लैंड माइन विस्फोट में उनकी मृत्यु हो गई। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।